नमस्कार दोस्तों, मैं पंडित के के शर्मा, संपादक ज्योतिष गुरु मासिक पत्रिका, स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel में और स्वागत करता हूं आपका इस खास कार्यक्रम में। खास कार्यक्रम में हम बात करने जा रहे हैं वर्ष 2023 के राशिफल की, सभी राशियों के लिए कैसा रहने वाला है वर्ष 2023। बात कर चुके हैं हम मेष राशि से लेकर कुंभ राशि तक के जातकों का अलग-अलग वीडियो में कैसा रहने वाला है वर्ष 2023। अब बात करेंगे राशि चक्र की अंतिम राशि मीन राशि की। चलिए, इसमें हम बात करेंगे आपके आर्थिक पक्ष की, इसमें हम बात करेंगे आपके स्वास्थ्य की, बात करेंगे जो विद्यार्थी है उनके लिए विद्या अध्ययन की, बात करेंगे आपके पारिवारिक जीवन की, बात करेंगे आपके व्यवसायिक जीवन की, कैसा रहेगा आपका व्यवसायिक क्षेत्र। चलिए अब बात करते हैं मीन, मीन राशि के जातकों की। तो मीन राशि जो होती है वो एक दो स्वभाव राशि है। मीन राशि वाले जातक अक्सर अस्थिर चित्त वृत्ति वाले होते हैं, यानी उनके अंदर एक अस्थिरता रहती है। ऐसे कहेंगे उसको कि थोड़ी थोड़ी देर में उनके डिसीजन बदल सकते हैं। इस राशि के जो जातक होते हैं उनका स्वभाव कल्पनाशील होता है। मानवता के ये बड़े धनी होते हैं। गुरु के प्रभाव के कारण बुद्धिमान, विवेकवान भी होते हैं। कार्य को बड़े ही सोच समझकर करने के वाले होते हैं या बहुत ही सोच समझ के उपरांत उपरांत ही करते हैं। हर कार्य को श्रेष्ठतर रूप से संपन्न करने के उद्देश्य से अक्सर ये अपने निर्णय में बीच-बीच में परिवर्तन करते रहते हैं। नैतिक रूप से संपन्न होने के कारण उच्च नैतिकता वाले होते हैं। आर्थिक जीवन की बात करें इनके लिए वर्ष 2023 की, तो आर्थिक जीवन के मामले में जो ये वर्ष रहेगा अप्रैल तक का समय आपके लिए बहुत ही खर्चे वाला साबित हो सकता है। शनि का बारहवें भाव में गोचर वैसे तो कुछ अनावश्यक खर्चों का संकेत नहीं करता, लेकिन फिर भी कुछ खर्चे आपके लिए बने ही रहेंगे जो आपके बजट को बिगाड़ने का काम कर सकते हैं। अप्रैल के बाद जो आर्थिक स्थिति है उसमें आपके में सुधार होगा, खर्चों पर भी उस समय नियंत्रण होगा और आमदनी के कई साधन बढ़ेंगे। कहीं पर किसी भी तरह का कोई निवेश अगर करना है तो बहुत सोच समझ कर करें, अन्यथा वहां पर आप नुकसान उठा सकते हैं। कैरियर व्यवसाय की बात करें तो इस वर्ष कैरियर के मामले में आपको सुखद परिणाम प्राप्त होंगे, या ऐसे करें कि अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। राशि स्वामी देवगुरु बृहस्पति अप्रैल तक आपकी राशि में गोचर करेंगे। उसके साथ ही 17 जनवरी से शनि की साढ़े साती भी आपकी प्रारंभ हो जाएगी। इसलिए कार्य क्षेत्र में अब जो निर्णय आप लेंगे उनको सोच समझ कर लेना चाहिए। देवगुरु बृहस्पति अप्रैल तक आपके लिए बहुत ज़्यादा सहायक साबित होंगे। उसके पश्चात कुछ व्यवसायिक परेशानियां आ सकती हैं। जो लोग विदेश से संबंधित किसी तरह का कोई व्यवसाय करते हैं उनके लिए ये वर्ष काफ़ी लाभदायक साबित होगा। शनि का गोचर आपकी राशि से बारहवें भाव में विदेश से संबंधित कुछ अच्छे लाभ कराने का संकेत देता है, लेकिन सावधानी वहां भी आपको रखने की जरूरत होगी, अन्यथा नुकसान भी आप कर सकते हैं।
नौकरी पेशा जो लोग हैं उनके लिए इस वर्ष अगर नौकरी बदलने के लिए प्रयासरत हैं तो उन्हें इसमें निश्चित रूप से सफलता प्राप्त हो सकती है। यह समय अप्रैल तक ही आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। पारिवारिक जीवन की बात करें तो वार्षिक के आरंभ में यानी वर्ष के शुरुआत से लेकर अप्रैल तक पारिवारिक जीवन आपका शांतिमय बना रहेगा। शनि की साढ़े साती समय समय पर कुछ पारिवारिक समस्याएं आपको देती रहेगी या दे सकती है। कुछ पारिवारिक संपत्ति के मामलों में किसी तरह का विवाद भी संभव है। अप्रैल के बाद ये विवाद सुलझाने की संभावनाएं बनेंगी। पारिवारिक मामलों में भी कोई भी निर्णय अगर लेना है तो बहुत सोच समझ कर लें, अन्यथा मानसिक अशांति का कारण आपका वो निर्णय बन सकता है। जीवन साथी के साथ सामंजस्य बना रहेगा। संतान से संबंधित कोई चिंता है वो दूर होगी। साथ ही जो लोग संतान के इच्छुक हैं उनके लिए भी अप्रैल तक का समय काफ़ी अच्छा है। पारिवारिक परीक्षा और प्रतियोगिता की अगर हम बात करें तो छात्रों के लिए भी ये वर्ष बहुत अच्छा है। अगर प्रतियोगी परीक्षा की कोई तैयारी आप कर रहे हैं तो अप्रैल तक कोई सुखद परिणाम आपको मिल सकता है। शनि की साढ़े साती अब ये संकेत करती है कि पढ़ाई में परिश्रम आपको अधिक करना होगा, किंतु परिश्रम का भरपूर या पूरा परिणाम आपको इस वर्ष मिलेगा। स्वास्थ्य के लिए बात करें तो स्वास्थ्य के लिहाज से वर्ष के प्रारंभ में शनि की साढ़े साती का आगमन कुछ आपको मानसिक परेशानियां दे सकता है। देवगुरु बृहस्पति का गोचर अप्रैल तक आपके स्वास्थ्य को प्रोटेक्ट करेगा या आपके स्वास्थ्य की रक्षा करेगा। अप्रैल के बाद कुछ स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां आपको हानि दे सकती हैं। उदर रोग, छाती से संबंधित रोग और दांतों से संबंधित परेशानियां इस वर्ष आपको रहेंगी। निरंतर योगाभ्यास और खान पान को नियमित रखें जिससे आप इन परेशानियों से बच सकें। कुल मिलाकर स्वास्थ्य के मामले में या ये वर्ष अन्य चीज़ों में भी आपके लिए मिला जुला फल देने वाला है। उपाय के तौर पर आप बृहस्पतिवार के दिन केले के पेड़ में पानी में गुड़ मिलाकर जल अर्पित करें तथा उनका पूजन भी करें। बृहस्पतिवार के दिन ही श्री राम जी की स्तुति करना आपके लिए विशेष लाभ देने वाली साबित होगी। शनि की साढ़े साती के लिए शनिवार के दिन पीपल के पेड़ पर सरसों का दिया जलाना या दीपक जलाकर सरसों शनि मंदिर में जाकर रखना आपके लिए काफ़ी हितकर रहेगा। कुल मिलाकर कह सकते हैं आपके लिए वर्ष मिला जुला है, लेकिन अगर आप थोड़े से इन उपाय को करेंगे तो उसमें भी और शुभता की ओर इस वर्ष को आप ले जा सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, क्योंकि हमने बात की है सभी राशियों की, मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जातकों के लिए कैसा है वर्ष 2023, क्या विशेष है सभी के लिए और क्या समस्याएं और चुनौतियां हैं, उन सभी चीज़ों की बात की है हमने। यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया तुरंत करें, साइड में लगे हुए बेल आइकॉन को दबाएं ताकि ऐसी अन्य जानकारियाँ समय-समय पर आपको मिलती रहें और आप उनसे वंचित ना हों। जानकारी अच्छी लगे तो दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि वो लोग भी इसका लाभ उठा सकें।
आगे फिर उपस्थित होंगे अन्य किसी जानकारी के साथ, अन्य किसी रोचक विषय, ज्ञानवर्धक विषय के साथ। आज के लिए इतना ही, आज्ञा दीजिए, नमस्कार।